Hello EVERYONE and once again welcome back to another video of Sunday Charcha series. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस बार भी मैं लगभग 10 से 15 क्वेश्चंस लेकर आ चुका हूं। आप लोगों के क्वेश्चंस जो आप कमेंट सेक्शन में पूछते हो उन क्वेश्चंस को पिक किया गया है। हमेशा की तरह हमारी कोशिश जरूर रहती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पिक कर पाएँ, बट कुछ टाइम की मजबूरी रहती है कि हम उतने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पिक कर पाते हैं, तो थोड़ा सा कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे लोगों के जो क्वेश्चंस हैं वो नहीं पिक हो पाते हैं। मोस्टली जो हम क्वेश्चंस पिक करते हैं वो हम पिक करते हैं जो संडे चर्चा के दूसरे वीडियो होते हैं या जो लास्ट वीडियो होता है संडे चर्चा का, उसके कमेंट सेक्शन के क्वेश्चन से हम मोस्टली क्वेश्चंस उठाने की कोशिश करते हैं, या फिर हमें कुछ रैंडम कमेंट्स में अगर कोई और बेहतर कमेंट या कोई प्रॉब्लम दिख जाती है हम कोशिश करते हैं कि उसको सॉल्व कर सकें। ऐसा कमेंट हम लोग पिक करने की कोशिश करते हैं जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जो प्रॉब्लम है उसको एड्रेस किया जा सके। मतलब एक कॉमन प्रॉब्लम को पकड़ने की कोशिश करते हैं जिससे जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सॉल्यूशन मिल सके, ज़्यादा लोग सीख सकें। एक और चीज़ इस एपिसोड को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगा। आ, बहुत सारे लोग जो है वो कमेंट्स करते हैं कि सर जो है हमारी कॉल नहीं पिक होती है या हमारे मैसेज का रिप्लाई नहीं आता है। देखो, मैंने कुछ ऑडिट किए हुए, कुछ चीज़ें बेसिकली मैंने निकाली हुई हैं, उनमें मैंने एक चीज़ बहुत कॉमन देखी हुई कि बहुत सारे लोग ऐसे मैसेज करते हैं व्हाट्सएप पे या टेक्स्ट मैसेज कि सर कैसे हैं आप, hello sir, hello sir, hello sir, hello sir, please reply. मतलब कल किया हाय सर, फिर आज किया हेलो सर, फिर सर प्लीज़ रिप्लाई। फिर थोड़ा सा मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी आप सभी से कि जो लोग भी मैसेज करें, जैसे अगर आपको कोई सवाल पूछना है, आपको कोर्स के बारे में इंक्वायरी करनी है या आपको किसी सर्विस के बारे में इंक्वायरी करनी है, प्लीज़ थोड़ा सा स्पेसिफिक होकर वहां पर जो है वो पूछा करें, क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है हमें कि आपका जो डाउट है वो क्या है, या आप कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं या सर्विसेज के बारे में जानना चाहते हैं। थोड़ा सा स्पेसिफिक होकर आप पूछेंगे तो हमारे लिए भी उस क्वेरी को या उस क्वेश्चन को एड्रेस कर पाना ईजी होगा। वरना बहुत सारे हम देखते हैं कि पचासों मैसेज आ रहे हैं, उनमें से बहुत सारे मैसेज तो ऐसे होते हैं जो केवल हाई के हैं। अब केवल किसी ने हाई लिख दिया, हेलो लिख दिया, बड़ा मुश्किल होता है उस टाइप के मैसेजेस को रिप्लाई कर पे कर पाना और फिर वहां से जो है वो कन्वर्सेशन स्टार्ट करना। तो प्लीज़ अगर आप मैसेज कर रहे हैं तो आपकी जो भी कंसर्न है उसको अगर आप लिखेंगे तो हम और बेहतर तरीके से आपको रिस्पॉन्ड कर पाएंगे and there are high chances कि हम जल्दी से जल्दी आपके साथ जो है वो कनेक्ट हो पाए। तो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, इसका भी आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चंस लेना शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहला क्वेश्चन है नोबिता गेमिंग का क्वेश्चन है। सर रिसेंटली जॉन मुलर साहब ने कहा बैकलिंक्स की रैंकिंग फैक्टर धीरे धीरे से लो हो जाएगा, तो अब हम बैकलिंक्स पे एफर्ट्स दें, कम कर दें, या फिर बैकलिंक्स अगर ना ही बनाएं तो कौन सी चीज़ पे ज़्यादा एफर्ट्स दें? देखो, बैकलिंक हो सकता है आने वाले टाइम में जो बैकलिंक की वैल्यू है वो कम होती जाए, बट अभी भी बैकलिंक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रैंकिंग फैक्टर है। तो अगर आप जेन्युइन तरीकों से बैकलिंक्स बना रहे हैं, तो आने वाले टाइम में, मतलब कुछ आने वाले टाइम में आपको कोई समस्या नहीं होने वाली। बट अगर आप फेक तरीके से स्पैम करके आप बैकलिंक्स बनाते हैं तो उसकी समस्या तो कभी भी आ जाएगी। हाँ, जॉन मिलर साहब ने बात कही और कई सालों से हम लोग सुन रहे हैं कि धीरे-धीरे जो है वो बैकलिंक्स की जो वेटेज है वो कम होता जाएगा और ये कहीं हद तक सही भी है। बट उसका वेटेज जब तक कम होगा होगा तब तक आप लोगों को ऑन पेज वगैरह पे और भी ज़्यादा जो है वो कमांड कर लेना है, अपने वेब पेजेस का जो ऑन पेज है उसको और ज़्यादा इन्हांस कर देना है, इंप्रूव कर लेना है। और भी बहुत सारे फैक्टर्स जो है वो कंसिडरेशन में होंगे, जो दूसरे हमारे फैक्टर्स जैसे वेब वाइटल्स का फैक्टर, ये सारे जो फैक्टर्स हैं कंसिडरेशन में आ जाएंगे रैंकिंग के। बट ऐसा नहीं कि आज जो बैकलिंक्स है वो चल रहे हैं और कल जो है एकदम से उन बैकलिंक्स की जो वैल्यू है खत्म हो जाएगी। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसे यहाँ पर मैंने बताया over the period of time ये होगा, जहां पर धीरे-धीरे जो आपकी, अ, बैकलिंक्स की वैल्यू है वो कम होती जाएगी। बट इस बात से आप बिल्कुल बेफिक्र रहें कि आपकी वेबसाइट को इसका कोई नुकसान होगा अनटिल अनलेस आपने कोई स्पैमी टाइप के बैकलिंक्स जो है वो नहीं बनाए, किसी टूल को यूज करके आपने बैकलिंक्स जो है वो खरीदे नहीं। इसीलिए मैं डे फर्स्ट से अगर आप SEO की सीरीज फॉलो करोगे तो मैं हमेशा बताता आता हूं कि आप प्लीज SEO की फील्ड में जेन्युइन जो तरीके हैं उन्हीं को अपनाएं, क्योंकि SEO एक ऐसी फील्ड है जिसमें हर किसी का अपना अलग अनुभव है। मतलब मेरा अलग अनुभव है, किसी अगर आप और मेंटर को फॉलो करेंगे, किसी और एजेंसी को फॉलो करेंगे, टीचर को फॉलो करेंगे, तो उनके अनुभव अलग होंगे। हर किसी के बैकलिंक बनाने की टेक्निक भी अलग होती है, तरीका भी अलग होता है, अप्रोच भी अलग होती है। कोई भी बंदा गलत नहीं है, उनके एक्सपीरियंसेस आप सीखने की कोशिश करें। मेरे हो सकते हैं तरीके अलग हों कि कोई दूसरा पर्सन है उसके तरीके अलग हैं, बट रिजल्ट सबको ही मिलता है। मेरे तरीके से मुझे रिजल्ट मिला, उनके तरीके से उन्हें रिजल्ट मिला। तो आप उन तरीकों को समझने की कोशिश करें, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप ये नहीं सोचे कि ये तरीका अगर उमर सर करें तो यही तरीका सही होगा। मतलब SEO की फील्ड में जनरली ऐसा होता है कि हर किसी के अपने अलग-अलग एक्सपीरियंसेस हैं, हर कोई अपने अलग-अलग तरीकों से एक्सपेरिमेंट्स करता है, उससे उसको रिजल्ट्स मिलते हैं। बट एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जो तरीके गूगल के द्वारा रिकमेंडेड नहीं है उनको फॉलो ना करें। आपको हजारों ऐसे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जहां पर लोग आपको बताएंगे देखो गूगल ये रिकमेंड करता है, हमने देखो इसको फॉलो करा फिर भी हमारी वेबसाइट जो है वो रैंक कर गई। मतलब गूगल कहता है कि ये चीज़ मत करो, मैंने करा फिर भी हमारी वेबसाइट रैंक कर गई। ऐसे बहुत सारे आपको सैकड़ों हजारों एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे। लेकिन वो चीज़ हो सकता है उस वक्त उनके लिए काम कर गई हो, बट लॉन्ग टाइम में हो सकता है वो चीज़ जो है वो बैकफायर कर जाए या प्रॉब्लमेटिक हो जाए। तो हमें तो डे वन से ही सावधान रहना है, हमें ऐसी कोई चीज़ नहीं करनी है जो गूगल के रिकमेंडेशन के अगेंस्ट है। और बात हम गूगल की ही रिकमेंडेशन के अगेंस्ट क्यों कहें, जनरली भी अगर आप SEO को समझ तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि किस टाइप के जो बैकलिंक्स हैं वो वैल्यू करते होंगे। तो over the period of time आप धीरे-धीरे इस चीज़ को समझ जाएंगे। बट अभी के लिए आप ऑन पेज के ऊपर काम करना शुरू करें और बैकलिंक्स अगर बना रहे हैं तो अथॉरिटी बैकलिंक्स बनाएं, अच्छे बैकलिंक्स आप बनाने की कोशिश करें। सेकेंड जो क्वेश्चन है वो राजेंद्र पाल का क्वेश्चन है, which bidding strategy position my ads to the top.
Which strategy is best for lead generation of home services company like cleaning, pest control, beauty, electrician, etcetera. दो सवाल इन्होंने एक ही में मर्ज कर दिए हैं। क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है और Google Ads की फाउंडेशन वाला ये क्वेश्चन है। मतलब जो लोग Google Ads में इंटरेस्ट रखते हैं वो इस टाइप के क्वेश्चंस उनके सामने अक्सर आते हैं और डाउट्स आते हैं। पहला क्वेश्चन इन्होंने पूछा कि सर बिडिंग स्ट्रैटेजी हम लोग कौन सी फॉलो करें, कौन सी बिडिंग स्ट्रैटेजी को फॉलो करें किसी भी टाइप के बिजनेस के लिए। देखो, मैंने पहले भी शायद आप लोगों को बताया होगा अगर आप मेरे कोर्स को फॉलो करते होंगे, बिडिंग स्ट्रैटेजी जो है वो कभी भी आपकी निश वाइज नहीं होती या बिजनेस वाइज नहीं होती कि अगर मेरा एजुकेशन का बिजनेस है तो हम ये बिडिंग स्ट्रैटेजी फॉलो कर लेंगे, अगर हमारा जो है वो लेट्स से ये होम क्लीनिंग सर्विसेज का बिजनेस है तो हम ये बिडिंग Strategies फॉलो कर लेंगे। बिडिंग Strategies जब चेंज करी जाती हैं या बिडिंग Strategies को यूज किया जाता है, उनका जो बेस होता है, उनका जो फाउंडेशन होता है वो होती है डेटा। आपके अकाउंट में किस टाइप की डेटा है, आपके कैंपेन्स अभी किस तरीके की डेटा को कैप्चर कर पा रहे हैं, आप Google Ads के सिस्टम में कौन सी डेटा भेज रहे हैं, उसके बेसिस पे बिडिंग स्ट्रैटेजी जो है वो सेलेक्ट करी जाती है। तो पहली बात तो आपको यह ध्यान रखना है कि बिडिंग स्ट्रैटेजी कभी बिजनेस के अकॉर्डिंग नहीं होती है। बिडिंग स्ट्रैटेजी हमेशा डेटा के अकॉर्डिंग होती है कि आपके अकाउंट के अंदर अभी कितनी डेटा आ चुकी है। जैसे फॉर एग्जांपल हम मान के चलते हैं, अगर आपने कन्वर्जन्स डिफाइन ही नहीं किए तो मैक्सिमाइज कन्वर्जन्स आप कैसे यूज करोगे। अगर आपने कन्वर्जन वैल्यू को डिफाइन ही नहीं किया तो आप मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू कैसे यूज करोगे, आप कर ही नहीं पाओगे। Google Ads के रिस्पेक्ट में अगर मैं बात करूं तो आप ये चीज कर ही नहीं सकते हो, मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू को आप यूज ही नहीं कर पाओगे। बात आप समझ रहे हो मेरी कि अगर आपने कन्वर्जन वैल्यू डिफाइन नहीं करी, कन्वर्जन नहीं डिफाइन किया तो आप इसको नहीं यूज कर पाओगे। तो ये कहां से आया? अब मैं बोलूं कि पेस्ट कंट्रोल बिजनेस के लिए मैक्सिमाइज कन्वर्जन एक अच्छी बिडिंग स्ट्रेटजी है, या पेस्ट कंट्रोल बिजनेस के लिए maximum conversion value, maximise conversion value एक अच्छी बिडिंग स्ट्रेटजी है। तो क्यों ये अच्छी है या क्यों हम इसको इस्तेमाल करेंगे? जब हमारे अकाउंट में उसके रिगार्ड्स में जो डेटा की हमें जरूरत होती है वो हमारे पास होगी। ठीक है, पहली चीज तो ये। दूसरा इनका एक और क्वेश्चन है जो कि बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन है, वो ये कि सर कौन सी बिडिंग स्ट्रेटजी हम यूज करें जिससे जो हमारा एड है वो पोजीशन नंबर वन पे दिखाई दे। पोजीशन नंबर वन पे मतलब सर्च एड जो है हमारा वो पोजीशन नंबर वन पे हमारा किस बिडिंग स्ट्रेटजी से दिखाई देगा। देखो, मैं मैक्सिमाइज क्लिक से भी आपको पोजीशन नंबर वन पे लाके दिखा सकता हूं, मैं मैक्सिमाइज कन्वर्जन से भी लाकर दिखा सकता हूं आपको, और मैं आपको मैक्सिमाइज इंप्रेशन शेयर से भी लाकर दिखा सकता हूं। तो अब इसका सीधा सीधा आंसर क्या हुआ कि सर कौन सा यूज करें, इसका मतलब क्या तीनों यूज कर दे या तीनों को टेस्ट करके देखे किसमें आ रहा है? नहीं, देखो मैक्सिमाइज क्लिक या मैक्सिमाइज कन्वर्जन या मैक्सिमाइज इंप्रेशन शेयर ये नहीं डिसाइड कर पाएंगे कंप्लीटली कि आपका एड किस पोजीशन पे रैंक करेगा। आपका एड किस पोजीशन पे रैंक करेगा, इसमें दो और फैक्टर्स हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। One is budget and another one is bidding. ठीक है, बिड अमाउंट आप मान लो इसको। बजट और बिड अमाउंट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने क्या किया, आपने कैंपेन मॉर्निंग में शुरू किया पांच हजार रुपए पे, ठीक है, पांच हजार रुपए पर डे के हिसाब से आपने इसका बजट रखा, एक सर्च कैंपेन आपने बनाया बड़ी मेहनत करके और पांच हजार रुपए पर डे का आपने इसका बजट रखा। इसको शुरुआत कर दिया आपने, इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया। फॉर एग्जाम्पल शुरुआत में जब मॉर्निंग में आपने देखा तो आपने क्या देखा कि आपका जो एड है वो पोजीशन नंबर वन मेंटेन किए हुए है। ठीक है, क्यों पोजीशन नंबर वन मेंटेन किए हुआ है? क्योंकि उस वक्त आपके पास बजट था, उस वक्त आपके जो बिड थी वो भी अच्छी खासी थी, आपके पास बजट था, तो जो इनका कॉम्बिनेशन बनता है, गूगल जब आपको ऑक्शन में पार्टिसिपेट कराता है तो वो देखता है कि आप किसके ऊपर बिड कर रहे हो और आपके पास कितना बजट है, तो वो आपको अप्रोक्सीमेटली कितने क्लिक्स दिला सकता है। तो हमने कहा मेरे को मैक्सिमाइज क्लिक्स करके दो, तो वो मेरे को ज्यादा से ज्यादा कोशिश क्या करेगा कि ऊपर मेरे को रखेगा। ज्यादा टाइम में हो सकता है ये हंड्रेड परसेंट ना हो, but most of the times में अगर मैंने जबरदस्त तरीके से इन चीजों को खोल के रखा हुआ है तो वो हमें ऊपर रखने की कोशिश करेगा। जब वो ऊपर रखने की कोशिश करेगा तो कुछ क्लिक्स आएंगे। मान लिया दो बज गया, ये सब कहानी होते होते दो बज गई और मेरा जो बजट है वो आ गया, मेरा बजट पैंतालीस सौ पे। अब केवल मेरे पास पांच सौ रुपए बचे हुए हैं मेरे अकाउंट में और अभी पूरा दिन बाकी है, मतलब दो बजे के बाद से पूरा दिन जो है अभी बाकी है। तो बहुत सारे केसेस में क्या होगा, कोई यूजर उन्हीं कीवर्ड्स को जिन पर हम टारगेट कर रहे हैं उन्हीं कीवर्ड्स को कोई यूजर सर्च करेगा तो बहुत सारे केसेस में तो ऐसा होगा कि हमारा इंप्रेशन ही नहीं शो होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि गूगल को समझ में आ रहा है आपके पास बजट तो बहुत कम है और आप जो बिड कर रहे हो और बजट जो आपके पास है उसके हिसाब से अगर आपका क्लिक यहां पर हम दे देते हैं तो लेट से आपके साठ रुपए कट जाएंगे। तो आपके इस टाइप से जो आपका जो ये बजट जो बचा हुआ है वो एग्जॉस्ट होता जाएगा over the period of time, धीरे धीरे ये बजट एग्जॉस्ट होता है। तो मान लिया धीरे धीरे छह बजे तक ये बजट आपका एग्जॉस्ट हो गया लेट से तीन सौ रुपए, अब बचे केवल दो सौ रुपए। ठीक है, तो ये जो दो से छह बजे का टाइम था इस दौरान आपको मान के चलते हैं बीस क्लिक्स मिलने का पोटेंशियल था, बट मिली केवल आपको पांच क्लिक्स और तीन सौ रुपए आपके साठ क्लिक्स के हिसाब से एग्जॉस्ट हो गए। तो ये बीस क्लिक्स क्या नहीं मिल सकती थी? मिल सकती थी। कब? जब हमारा बजट जो है वो यहां पर थोड़ा सा ओपन होता, और अगर मेरा बजट ओपन होता और मेरी बिड भी ठीक ठाक होती तो there was chance कि हम अच्छी पोजीशन पे भी रैंक करते, पोजीशन नंबर वन पे हम मैक्सिमम टाइम रैंक करते। अभी बात समझ में आई कि पोजीशन मेंटेन करने के लिए कोई बिडिंग स्ट्रैटेजी नहीं रिस्पॉन्सिबल है। पोजीशन मेंटेन रखने के लिए जो ज्यादा चीजें इंपॉर्टेंट है वो है बजट, बिड और उसके बाद बिडिंग स्ट्रैटेजी है। इसीलिए क्या मैक्सिमाइज क्लिक्स वाली बिडिंग स्ट्रेटजी पे आपकी पोजीशन नंबर वन नहीं रहती है? क्या एब्सोल्यूट टॉप जब मैक्सिमाइज इंप्रेशन शेयर करते हो तो क्या नहीं रहता है? तब भी रहता है। बट बोलोगे आप सर ये जब हम मैक्सिमाइज इंप्रेशन शेयर में तो ये बोलता है कि हम एब्सोल्यूट टॉप पर आपको रखेंगे और एब्सोल्यूट टॉप पे अगर आप 90% टाइम्स रहना चाहते हो तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, तो हम पोजीशन नंबर वन पे बने रहेंगे। नहीं बने रहोगे। अगर आपने हजार रुपए का पर डे बजट रख दिया, थोड़ी बार देर बाद देखोगे आपके कैंपेन को इंप्रेशन ही नहीं मिल रहे, तो वो क्यों नहीं रखे दे रहा है आपको पोजीशन नंबर वन पे 90% ऑफ the times इतने बजट के साथ?
क्यों नहीं रख रहा है? इसलिए नहीं रख रहा है क्योंकि ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ना हजार रुपए, ये कम है, तो तुम्हारे इंप्रेशंस ही नहीं कराएगा, आप बैठे रहोगे ना पोजीशन 1 ना 2 ना 3 ना 4। तो कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन इज इंपॉर्टेंट। ये, ये, ये बात समझ में आई? थोड़ी सी और एनालिसिस करेंगे आप तो इसका बेहतर तरीके से आपको आंसर मिल जाएगा। मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको बेहतर तरीके से मैं समझा पाऊं। इसके बाद जो लियाकत प्रोडक्शन का क्वेश्चन है, which is the best traffic या मैसेज एड्स, ये Facebook के रिगार्ड्स में आई बिलीव पूछ रहे हैं कि कौन सी चीज बेस्ट रहेगी, ये ट्रैफिक एड्स चलाएं या मैसेजेस एड्स चलाएं कॉस्ट के बेसिस पर, मतलब कौन सी चीज ज्यादा कॉस्ट करती है। तो देखो एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, जब कभी भी आप किसी भी एड प्लेटफॉर्म पे स्पेसिफिक होगे, आप कहोगे कि मेरे को लिंक क्लिक्स चाहिए, सेम ऑडियंस सेम क्रिएटिव के साथ आपको जो ये लिंक क्लिक्स की कॉस्ट है ये कम पड़ेगी, ठीक है। वही आप कह रहे हो कि मेरे को लिंक क्लिक्स नहीं चाहिए, मेरे को लैंडिंग पेज व्यूज चाहिए, तो लैंडिंग पेज व्यूज की जो कॉस्ट है वो आपको ज्यादा मिलेगी अगर आप लैंडिंग पेज के हिसाब से जाते हो। अगर आप लीड के हिसाब से जाते हो तो लीड में आपको जो कॉस्ट है वो और ज्यादा मिलेगी। तो जब कभी भी आप स्पेसिफिक होते हो, स्पेसिफिक होते हो, जैसे मैं मैसेजेस की बात कर रहा हूं, तो मैसेजेस में और ट्रैफिक में स्पेसिफिक किसमें हो रहा हो आप, मैसेज में, तो जनरली जो मैसेजेस एड्स हैं वो थोड़े से आपको कॉस्टली पड़ेंगे in comparison to traffic ads with regards to Facebook ads. उसके बाद ऋषि मेहरा को क्वेश्चन है, sir is event are good after 14 update. हाँ, अभी भी आप जो है वो इवेंट्स को सेटअप कर सकते हैं, अभी भी आपको इवेंट्स बेहतर डेटा देते हैं। थोड़ी सी डेटा डिस्क्रिपेंसी है बट वो रहती है, देखो थोड़ी बहुत तो प्रॉब्लम आपको हमेशा रहेगी, उसको आप दूर कर सकते हो, कन्वर्जन एपीआई का इस्तेमाल करके आप कर सकते हो, वेब इवेंट्स को कॉन्फ़िगर करके आप कर सकते हो, डोमेन को आप वेरीफाई करके कर सकते हो। ये तीन चार चीजें होती है, अगर आप इनको लगाओगे तो आपका जो कन्वर्जन्स की डेटा आ रही है वो बहुत हद तक जो है वो एक्यूरेट हो जाएगी और एक अच्छी डेटा आपको मिलेगी। और मैं बोलता हूँ वो मोर देन इनफ है, जितना मैं बता रहा हूँ मोर देन इनफ है। अगर आप कर लोगे तो आपको बेहतर जो कन्वर्जन्स है वो देखने को मिलेंगे। उसके बाद यहां पर एक और क्वेश्चन है, lead filter option is not coming. Lead filter का ऑप्शन अभी हो सकता है कुछ अकाउंट्स में रोल आउट ना हुआ हो 100%, क्योंकि ये अभी भी जो है रोल आउट हो रहा है। बहुत सारे अकाउंट्स में हमने भी देखा है कि अभी नहीं रोल आउट हुआ है। मैंने अभी कुछ टाइम पहले, एक दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था, लीड फिल्टर ऑप्शन को इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं Facebook Ads के रिस्पेक्ट में अपनी लीड्स को और क्वालिफाई करने के लिए। So that video can you, you can also watch, मैं उसका लिंक भी आपको दे दूंगा। यहां पर एक क्वेश्चन है इनका कि इनका जो पेज क्रॉल हुआ है उसमें केवल H T M L eighty eleven percent केवल क्रॉल हुआ। नहीं, इसको थोड़ा सा इंक्रीज करने की जरूरत है, क्योंकि अगर एच टी एम एल नहीं 100% क्रॉल हो रहा है, 90% 80% तो समस्या आने वाली है। आपका जावा स्क्रिप्ट 70% क्रॉल हो गया। बट एक बात इसकी समझो, देखो यहां पर मैं आपको बताता हूं, ये बोल रहे हैं कि इनका जो एच टी एम एल है वो नहीं क्रॉल हुआ है, तो जो इनकी Website के ऊपर एच टी एम एल कंटेंट जो क्रॉल हुआ है वो केवल 11% हुआ है और जावा स्क्रिप्ट जो हुआ है वो 70% हुआ है। तो एक बात आप ऐसे समझने की कोशिश करो, जैसे ये पूरी Website है तो इसमें जो जावा स्क्रिप्ट का सेक्शन होता है ना वो बहुत ही कम होगा। जैसे मान लिया इतना ही जावा स्क्रिप्ट का सेक्शन है, ठीक है, और ये बाकी का जो है वो एच टी एम एल है। तो इस एच टी एम एल में केवल 11% हुआ है, ठीक है, और इस जावा स्क्रिप्ट में केवल जो है वो 70% जो है वो क्रॉल हुआ है। ये नंबर ज़्यादा होना चाहिए, ये 11% एक कम नंबर है। आप थोड़ा सा देखो क्रॉलिंग वगैरह में कहां पर प्रॉब्लम आ रही है, थोड़ी सी ठीक से एनालिसिस आप करो, ये नंबर ज़्यादा होना चाहिए। एच टी एम एल आपका जो है वो थोड़ा सा ठीक ठाक क्रॉल होना चाहिए, ये थोड़ा सा कम है, ठीक है। बट ये डायरेक्ट बहुत ज़्यादा रैंकिंग को इफेक्ट नहीं करेगा। अगर आपका ये सवाल है तो ये बहुत ज़्यादा डायरेक्ट रैंकिंग को इफेक्ट नहीं करेगा। Sir how many rounds are there in digital marketing interview as a fresher? Aptitude test is compulsory. देखो राउंड्स कितने होते हैं Digital Marketing में, इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से टोटली डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर, वो 1 2 3 राउंड्स आपसे ले सकती है, ठीक है। जनरली एक एचआर राउंड होता है और उसके बाद आपके टेक्निकल राउंड होते हैं और फिर फाइनल राउंड होता है। मतलब एक ठीक ठाक कंपनी के अंदर ये 3 राउंड्स तो होते ही हैं, एचआर राउंड, टेक्निकल राउंड और फिर फाइनल राउंड, जहां पर फिर आपसे सैलरी वगैरह का नेगोशिएशन जो है वो किया जाता है। As a fresher aptitude test is compulsory. देखो Digital Marketing की फील्ड में तो मैंने नहीं देखा है कि बहुत सारे लोग जो है वो एप्टीट्यूड टेस्ट आपसे करवाते हैं, बट अगर आपका एप्टीट्यूड अच्छा है, अगर आपकी रीजनिंग अच्छी है, दैट्स अ गुड थिंग, उस पर अगर आप काम करें तो वो कभी भी आपको नुकसान नहीं देगा। उसके बाद एक और क्वेश्चन है, सर आप अपनी थंबनेल में अपनी फोटो क्यों नहीं लगाते? मतलब ये Digital Marketing वीकली अपडेट्स वाले जो वीडियो है, हमारा प्लेलिस्ट है, उसकी बात कर रहे हैं कि Digital Marketing वीकली अपडेट्स की जो हमारी प्लेलिस्ट जाती है उसमें जो वीडियोस होते हैं उनमें हम लोग बेसिकली अपनी थंबनेल नहीं लगाते, मतलब मेरी फोटो नहीं रहती है उसमें, कोई और नॉर्मल सी फोटो होती है। बस ऐसे ही टेस्टिंग के लिए, कोई खास रीज़न नहीं। वैसे जितने भी ट्यूटोरियल्स होते हैं उनके ऊपर तो स्पेशली मेरी फोटोज होती हैं, तो बस टेस्टिंग के लिए कि देखते हैं यूट्यूब पे इस पे कितना सीटीआर वगैरह आ रहा है, मेरी फोटो पे कितना आता है सीटीआर अगर मैं लगाता हूँ, तो बस ऐसे ही जनरलाइज टेस्टिंग के लिए है। कोशिश करेंगे फोटोज भी लगाकर देख लें। Is it possible to install pixel to a landing page? Yes absolutely, वो तो पॉसिबल है ही। So sir, I need to log in into my hosting account to add the link provided by the search console and then submit. हाँ बिल्कुल, अगर आप डीएनएस वेरिफिकेशन करना चाह रहे हैं तो फिर आपको जहां से आपने डोमेन खरीदा वहां पर जाकर आपको रिकॉर्ड्स वगैरह ऐड करने होते हैं, और जब आप Google Search Console के अंदर डीएनएस वेरिफिकेशन करने जाएंगे भी तब भी वो आपको स्टेप्स दिखाएगा, बड़े ही ईजी टू अंडरस्टैंड स्टेप्स हैं। उसके बाद हेल्प जोन का क्वेश्चन है, yes sir, has much lead came on my Facebook campaign but lead conversion was less, what I will do to update my campaign. मतलब लीड्स बहुत सारी आ रही है बट लीड्स कन्वर्जन नहीं हो रहा है। तो आप देखो, आप सही चीज बताकर वो लीड्स लेकर आ रहे हो या नहीं लेकर आ रहे हो, और आप एक्चुअली आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो कि जब आप लीड्स को कॉल करते हो या उनसे कम्युनिकेट करते हो तो कहां पर प्रॉब्लम आ रही है, ऑफर में आपके प्रॉब्लम आ रही है, आपने गलत मैसेज उनको दे दिया था, मतलब बोल कुछ और रहे हो, जब लीड्स आ रही हैं तो बात कुछ और आप कर रहे हो, तो उस चीज का जो गैप है ना उसको फिल करने की कोशिश करो, रेलेवेंसी बनाए रखो और आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो कि कन्वर्जन जो है वो क्यों कम आ रहे हैं। अगर लीड क्वालिटी का इशू है तो मैंने लीड क्वालिटी के ऊपर अभी एक वीडियो बनाया है 4-5 दिन पहले, वो आप देख सकते हो, उससे आपको ये क्लैरिटी हो जाएगी कि हम लीड की क्वालिटी भी इंप्रूव कर सकते हैं। फाइन, इसके बाद एक क्वेश्चन है, what is first party data. देखो फर्स्ट पार्टी डेटा का सीधा सा मतलब ये होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपका ईमेल एड्रेस है, आपका नेम है, जिससे मैं डायरेक्ट आपको कांटेक्ट कर सकता हूं, that is first party data, बिल्कुल आसान शब्दों में। तो अगर आपका ईमेल, नेम, फोन नंबर ये हमको मिल रहा है तो ये एक तरीके से फर्स्ट पार्टी डेटा है। फाइन, तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो इस पर्टिकुलर, अ, सेशन के लिए हम लोगों ने सेलेक्ट किए हुए थे, जो इस ये वाला संडे चर्चा का एपिसोड है। जिन भी लोगों के क्वेश्चन छूट गए, हम कोशिश करेंगे कि आगे जो आने वाले वीडियोस हैं, एपिसोड्स हैं संडे चर्चा के, उसमें हम और कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा जो कमेंट्स हैं उनको पिक कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प कर सकें। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye.